नमस्कार। आज इस वीडियो में हम कक्षा ग्यारहवीं की पुस्तक आरोह की कविता वे आँखें के बारे में पढ़ेंगे, जिसके जो रचनाकार है वो सुमित्रानंदन पंत जी हैं। और अपनी इस कविता में उन्होंने प्रगतिवादी दौर का जो चित्रण है उसको प्रस्तुत किया है, जिसमें जो कवि है वो किसान की दुर्दशा का जो यथार्थ अंकन है हमारे सामने यहाँ प्रस्तुत करते हैं। और स्वाधीन भारत में उनकी क्या किसानों की दुर्दशा है और जिसमें भी कोई विशेष परिवर्तन नहीं हुआ है, उसका यहाँ पर वो वर्णन हमें करते हुए प्रतीत हो रहे हैं, दिखाई दे रहे हैं। तो ये कविता जो है बहुत आसान है, इसमें पाँच पदों को संकलित किया गया है और कविता की समाप्ति के पश्चात हम इसके प्रश्नोत्तरों की भी चर्चा करेंगे और साथ ही साथ मैं व्याख्या के साथ आपको कठिन शब्दों के अर्थ भी बताऊंगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए और आगे और भी नोटिफिकेशंस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो आइए अब हम बिना किसी देरी के पहले पद की ओर बढ़ते हैं, जिसमें पहला पद कुछ इस प्रकार है कि अंधकार की गुहा सरीखी उन आंखों से डरता है मन, भरा दूर तक उनमें दारुण दैन्य दुख का नीरव रोदन, वह स्वाधीन किसान रहा अभिमान भरा आंखों में इसका, छोड़ उसे मझधार आज संसार कगार सदृश बह खिसका। जो इसके व्याख्या की ओर बढ़ने से पहले मैं ये बताऊंगी कि इसकी प्रसंग किस प्रकार लिखेंगे कि प्रस्तुत पंक्तियाँ प्रसिद्ध कवि सुमित्रानंदन पंत द्वारा रचित वह कविता आंखों से रचित अवतरित है। यह उनकी प्रगतिवादी दौर की कविता है। इसमें कवि स्वतंत्र भारत में भी किसानों की दुर्दशा को देखकर बहुत दुखी है, आहत है। वह उनकी दशा का यथार्थ अंकन करता हुआ कहता है, अंधकार की गुहा सरीखी, सरीखी अर्थात समान और गुहा यानी गुफा, उन आंखों से डरता है मन। यानी यहाँ पे जो भारत जो है वो स्वाधीन हो गया है, पर जो किसानों की स्थिति है उसमें कोई विशेष परिवर्तन नहीं आया है और उनकी दूर दुख दीनता से परिपूर्ण आंखें जो है वो कवि उनकी ओर देखता है और उन आंखों को देखकर भयभीत हो जाता है। क्यों भयभीत हो जाता है? क्योंकि जो उनकी आंखें अंधकार की गुहा सरीखी, सरीखी यानी समान, कि उनकी जो आंखें जिस प्रकार एक अंधकार से भरी हुई गुफा होती है, उसी प्रकार उनकी आंखों में भी किसी प्रकार का कोई प्रकाश नज़र नहीं आता, कोई किरण नज़र नहीं आती, यानी वो शोषित हो चुके हैं और उनकी जो आंखें हैं गड्ढों जैसी धसी हुई आंखें हैं, अंधेरी गुफा के समान दिखती है, जिससे मन में अज्ञात भय उत्पन्न होता है। और अज्ञात यानी वो आंखों को यहाँ पर गुफा के समान अंधकारमय क्यों कहा गया है? क्योंकि उनमें अत्यधिक वेदना है, दीनता है, दुख है, पीड़ा है और रोदन भरा हुआ है, जिसकी वजह से उनको अंधकार यानी नेगेटिविटी का प्रतीक बताया गया है। और उन किसानों के मन की जो पीड़ा है, उनकी आंखों में जो झलक है वो दिखाई दे रही है। मतलब आंखों में एक आशा की किरण जो होनी चाहिए वो मर चुकी है, सिर्फ अंधकार ही अंधकार नजर आता है। और ये पीड़ा इतनी अधिक है कि उनकी आंखों को देखने तक का जो कवि में है साहस नहीं है। और भरा दूर तक उनमें दारुण, और उनमें बहुत ज़्यादा दुख जो है उनकी आंखों में बहुत दूर तक नज़र आता है। दूर तक नज़र आने का मतलब यानी ऐसा दुख है जो कभी समाप्त नहीं होगा। दैन्य दुख का नीरव रोदन, और नीरव अर्थात शांत और दैन्य अर्थात दीनता, यानी उनके अंदर इतना ज़्यादा दुख है और वो इतने ज़्यादा शांत है, वो रो रहे हैं और उनका जो दुख है वो कभी समाप्त होता प्रतीत नहीं हो रहा है। वह स्वाधीन किसान रहा, और आगे वो कहते हैं कि वह स्वाधीन, या अब उनके अतीत की बात की जा रही है कि जो आ, किसान का अतीत है वो अच्छा रहा है, वह सदैव ही स्वाधीन रहे हैं, अभिमान भरा आंखों में इसका, और इनकी आंखों में सदैव अभिमान भरा रहा है। इनको कभी किसी चीज़ का कोई गिल्ट या रिग्रेट नहीं है कि हम किसान हैं, हम गरीब हैं, या फिर हम कोई छोटा काम कर रहे हैं, या ऐसे उनके अंदर कभी किसी तरह का कुछ भी भाव उत्पन्न नहीं हुआ। वो अपने आप को बहुत प्राउड, स्वाभिमान फील करते हैं। उनकी आंखों में एक पॉजिटिविटी, एक स्वाभिमान झलकता दिखाई देता है, गर्व उनकी आंखों में दिखाई देता है। छोड़ उसे मझधार आज, लेकिन देश स्वतंत्र होने के बाद जो स्थिति है वो बिल्कुल परिवर्तित हो चुकी है। ये स्थिति अब बिल्कुल और भी ज़्यादा ख़राब होती चली जा रही है कि पहले तो उनकी आंखों में फिर भी एक स्वाभिमान की झलक दिखाई देती थी, लेकिन उनके पास आज वो स्वाधीन होने के बाद अकेला पड़ गया है। संसार ने उसे संसार कगार, संसार ने उसे कगार यानी उसको किनारे पर सदृश यानी समान बह खिसका, खिसका यानी अकेला उसको छोड़ दिया है, यानी संसार ने उसे समस्याओं के बीच में छोड़कर किनारे की तरह बहकर उससे दूर चला गया। यानी किसान से अपना सब कुछ रिश्ता नाता तोड़ लेना, यानी इन द सेंस कि उनके लिए कोई कुछ करना नहीं चाहता या उनके लिए संरक्षण नहीं है या उनके लिए किसी तरह की कोई आवाज़ नहीं उठाई जा रही। तो इस वजह से यहाँ पर जो स्वाधीन भक्ता, स्वाधीन भारत में जो किसानों की स्थिति है वो बद से बदतर होती चली जा रही है। तो आशा करती हूँ अत्यंत सरल है ये। पहले पद का विशेष देख लेते हैं कि पहले में किसान की अपेक्षा उपेक्षा का मार्मिक चित्रण किया गया है और अंधकार की गुहा गु सरीखी में उपमा अलंकार है, दारू दैन्य दुख में अनुप्रास अलंकार है, कगार सदृश में उपमा अलंकार है, भाषा में लाक्षणिकता है, संस्कृतनिष्ठ खड़ी बोली है और भाषा में प्रवाह स्पष्ट रूप से झलकता है। दूसरे पद की ओर बढ़ते हैं। दूसरा पद कुछ इस प्रकार है कि लहराते वह खेत दृगों में, दृगों अर्थात आंखें, हुआ बेदखल अब वह जिनसे, हंसती थी उनके जीवन की हरियाली जिनके तृण तृण में, तृण तृण अर्थात तिनके से, आंखों ही में घूमा करता, वह उसकी आँखों का तारा। आँखों का तारा किसे कहते हैं? हम अपने बच्चों को, प्यारे बेटे को। कारकुनों की लाठी से जो गया जवानी ही में मारा। कारकुने अर्थात जो जमींदार के सर्वेंट होते हैं, जो कारिंदे होते हैं, उनको कारकुनों कहा गया। आप समझ जाएंगे, अत्यंत सरल है। यहाँ पे जो सुमित्रानंदन पंत जी है वो व्याख्या करते कहते हैं कि जो किसानों का अतीत था वो बहुत अच्छा था। स्वतंत्रता प्राप्ति से पहले कुछ स्थिति पहले से बेटर थी, जितनी स्वतंत्रता के बाद जो स्थिति है बिगड़ चुकी है। कभी किसानों के जो ये खेत थे वो भरपूर फसल से लहराते थे। लहलाते ये खेत दृगों में, दृगों में अर्थात आंखों में जो किसान था बहुत प्राउड फील करता था अपने इन खेतों को देखकर। तब ये खेत उनके अपने थे, अब उसे इन खेतों से बेदखल कर दिया गया है। और जब ये इन खेतों को देखता था तब वो उसके खुद के खेत होते थे और वो खुद उन पर काम करता था, वो खुद उनका मालिक होता था। हुआ बेदखल अब वह जिनसे, बेदखल अर्थात हिस्से से बेदखल कर देना, उसको उसकी ही प्रॉपर्टी से निकाल देना। तो इसी प्रकार इन किसानों को भी उनको उनके हिस्सेदारी से जो है अलग कर दिया गया, उनको खेतों से ही उनको निकाल दिया गया है। और इन खेतों में फैली हरियाली के एक एक तिनके में इन किसानों के जीवन की जो हंसी है वो झलकती थी। यानी जब वो हंसते थे तो उनके जीवन की जो खुशहाली थी वो इनके जो हरियाली खेत थे, जो हरे भरे खेत थे, उनके तिनके तिनके में इनकी खुशी झलकती थी। क्यों? क्योंकि ये खेत उनके थे तो वो खुश होकर इनमें बीजारोपण करते थे, खेती करते थे, तो उनके अंदर एक पॉजिटिविटी थी। तो उनकी जो खुशी थी, जो उनकी ऊर्जा थी, वो उन खेतों के रूप में, एक तिनके के रूप में भी दिखाई देती थी। लेकिन जब ये खेत ही उनके नहीं रह गए, उनसे छिन गए हैं, उनको उन अपने ही खेतों से बेदखल कर दिया गया है, तो वो खुशी उनसे छिन गई है। आगे जो है सुमित्रानंदन पंत जी है वो बढ़ते हैं। आंखों ही में घूमा करता वह उनकी आंखों का तारा, और आंखों का तारा यानी प्यारा बेटा, कारूनों की कालाठी से जो गया जवानी में ही मारा। यानी इस दृश्य का वर्णन किया गया कि जमींदार के जब जो सर्वेंट है वो लाठी मार मार के किसान के प्यारे बेटे को मार दे दिया था, और वह किसान अभी भी उसकी याद में रोता रहता है। उसकी आंखों में अपने प्यारे बेटे की जो छवि है वो घूमती रहती है, यानी वो उनको बार बार दिखाई देती है और वह अपने बेटे को आज भी नहीं भुला पाया। अब हम जानेंगे कि क्यों। ऑब्वियस सी बात है कि जब किसान को उसके खेतों से बेदखल कर दिया गया था तो उसका विरोध करने पर उसके बेटे की नृशंस हत्या कर दी गई थी और ये सारा काम ज़मींदार के कारिंदों ने किया था। तो ये आप अच्छे से समझ गए होंगे, आप जानते ही हैं, आप खेतों के बारे में, किसानों के बारे में पढ़ते चले आ रहे हैं और नहीं भी जानते तो ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है। आप मुंशी प्रेमचंद पढ़ते आ रहे हो, प्रेमचंद जी की जो ज़्यादातर रचनाएं हैं वो किसानों के ऊपर ही होती थी कि किस तरीके से ज़मींदार जो लोग थे उनको शोषित किया करते थे। तो इस तरीके से यहाँ पर ये भी दूसरा पद यहाँ समाप्त होता है। इसके विशेष को देख लेते हैं कि किसान की दारुण दशा को बताने में मार्मिकता का समावेश हुआ है, आंखों का तारा मुहावरे का सटीक प्रयोग हुआ है, तृण तृण में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है और स्मृति बिंब का प्रयोग है।
खड़ी बोली अपनाई गई है। तीसरे पद की ओर बढ़ते हैं। तीसरा पद कुछ इस प्रकार है कि बिका दिया घर द्वार, महाजन ने ना ब्याज की कौड़ी छोड़ी। द्वार अर्थात दरवाजा, कि जो महाजन थे अपना जो ब्याज वसूलने की खातिर उन लोगों ने क्या किया, अपने कर्ज के बोझ के तले जो किसान था वो दबा रहा और महाजन के कर्ज को चुकाने के लिए महाजन ने उसका पूरा ब्याज तथा मूल पाने के लिए किसान का बिका दिया घर द्वार, उसके घर तथा दरवाजे तक बिकवा डाली। रह रह आंखों में चुभती वह कुर्क हुई बरधों की जोड़ी, बरधो अर्थात बैलों की जोड़ी। और यानी वो खेतों से तो पहले ही बेदखल हो चुका था, अब उसके जो जो बैलों की जो जोड़ी थी, जो दो बैल थे उसके पास, जो दुधारू बैल, जो बैल थे, उन बैलों की जोड़ी भी जो है नीलाम कर दिया गया। और यह बात उसकी आंखों में आज भी चुभती है, उसके रोजगार का साधन भी है उनसे छीन लिया गया। सभी जानते हैं कि जो बैल है वो खेतीबाड़ी के काम आते थे। आगे बढ़ते हैं। उजरी उसके सिवा किसे कब पास दुहाने आने देती। उजरी, उजरी यानी उसके पास एक दुधारू, किसान के पास एक दुधारू सफ़ेद गाय भी थी जिसको वो प्यार से उजरी कहता था, और वह उसके सिवाय किसी और को, यानी किसान के सिवा किसी और को अपने पास दूध दुहने के लिए नहीं आने देती थी और मजबूरी के कारण किसान को उसे भी बेचना पड़ा। यानी वो अपनी गाय के बारे में भी बता रहा है। आगे वो कहता है, आ आँखों में नाचा करती उजड़ गई सो सुक्की खेती। और आगे किसान जो है, सुमित्रानंदन पंत जी जो है किसान के माध्यम से कहते हैं कि इन सब बातों को याद करके किसान बहुत व्यथित होता है, बहुत दुखी होता है और ये सारे दृश्य उसकी आंखों के सामने नाचने लगते हैं और उसकी जो सुख भरी खेती थी वो उजड़ चुकी है, अब वह निराश तथा हताश है। अत्यंत सरल जो है ये कविताएं हैं, इनकी पंक्तियां हैं। इसके विशेष की ओर हम बढ़ते हैं। इसका विशेष कुछ इस प्रकार है कि किसान पर महाजनों के अत्याचारों का सजीव वर्णन यहाँ किया गया है। कुर्की व गरीबी के कारण बैल व गाय बेचने का दृश्य कारुणिक है। घर द्वार की कौड़ी ने ने किसे कब में अनुप्रास अलंकार है। रह रह के में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। आंखों में चुभना, आंखों में नाचना आदि मुहावरों का प्रयोग किया गया है। देशज शब्दों जैसे बरधों का सटीक प्रयोग है यहाँ पर और ग्रामीण परिवेश यहाँ साकार हो उठा है। चौथे पद की ओर बढ़ते हुए भी अत्यंत सरल है। बिना दवा दर्पण के घरनी, घरनी अर्थात घरवाली, यानी यहाँ पे बात की जा रही है कि जब किसान की पत्नी थी बीमार हुई और आ, वो जो है स्वर्ग चली आंखें आती भर, और वो स्वर्ग यानी वो स्वर्ग चली गई, वो मर गई, अर्थात बिना वह धन अभाव के कारण अपनी पत्नी का इलाज नहीं करवा पाया और वह इसके अभाव में, दवाइयों के अभाव में मर गई। और जो इस दशा को याद करता है कि चली आती आंखें भर, और जब वो इस दशा को याद करता है तो उसकी आंखें जो है भर आती है।
और उसके मरने के बाद ही देख रेख के बिना दूध मुही बिटिया दो दिन बाद गई मर। यानी और पत्नी के मरने के बाद जो बेटी थी उसकी भी देखभाल करने वाला कोई नहीं था, जिसकी वजह से वो दूध मुही बालिका यानी माँ का दूध पीने वाली जो बालिका थी वो भी अपनी माँ की मृत्यु के दो दिन पश्चात वो भी मृत्यु का ग्रास बन गई। आगे आ, किसान बताता है कि घर में विधवा रही पतोहू और जो पुत्र वधु है यानी पुत्र की वधु है वो भी विधवा है, वो घर में ही है, उसका नाम लक्ष्मी है। यद्यपि पति घातिन, पति घातिन यानी पति को मारने वाली। और जब समाज में पुराने समय की बात की जा रही है कि जब समाज में एक पत्नी का पति नहीं रहता है तो उसको ही अपने पति का मौत का जिम्मेदार मान लिया जाता है और इसी वजह से उसको पति घातिन माना जाने लगा है। और एक दिन पकड़ मंगाया कोतवाल ने, और एक दिन जो गांव के कोतवाल थे उसने उस अपने सिपाहियों को भेजकर उसको पकड़ने का, उसको अपने पास बुलवा लिया, उसको पकड़वा लिया, जिसके कारण जो वो थी शर्म के कारण डूब कुएं में मरी एक दिन, और वह शर्म के कारण एक दिन कुएं में डूब मरी। इस प्रकार किसान का जो पूरा परिवार था वो बर्बाद हो गया और किसान के दुखों का कोई अंत नहीं है। इसका विशेष देख लेते हैं। किसान की गरीबी, शोषण व लाचारी का सजीव वर्णन हुआ है। आंखें भर आना मुहावरे का प्रयोग हुआ है। घरनी, स्वर्ग, लक्ष्मी आदि तद्भव शब्दों का प्रयोग भाषा को सहजता प्रदान करते हैं। अनुप्रास अलंकार है, दवा दर्पण और दो दिन में। पति की हत्या के बाद नारी के प्रति समान समाज के कटु दृष्टिकोण का पता चलता है। खड़ी बोली है और पुलिस के अत्याचार का वर्णन यहाँ पर किया गया है। अंतिम पद कुछ इस प्रकार है कि खैर पैर की जूती जोरू ना सही एक दूसरी आती, यानी इसमें आ, समाज के दृष्टिकोण को उजागर किया गया है कि किसान को अपनी पत्नी की मृत्यु को पर कोई विशेष शौक नहीं है, क्योंकि ऐसा माना जाता रहा है कि जो जो पत्नी है पैर की जूती के समान है, जोरू अर्थात पत्नी, जो पत्नी है पैर की जोरू जूती के समान है, यदि एक नहीं रहती तो दूसरी को विवाह करके लाया जा सकता है। परंतु जवान लड़के की सुध कर सांप लौटते फटती छाती, लेकिन जब उसे अपने जवान बेटे की मृत्यु याद आती है तो उसे बहुत कष्ट होता है, उसकी छाती पर सांप लौट जाते है, उसकी छाती फटने लगती है, यानी उसको अपनी बेटे की जो मृत्यु है वो असहनीय प्रतीत होती है, जो उससे सही नहीं जाती। यानी पत्नी की मृत्यु को वो बर्दाश्त कर पा रहा है क्योंकि इसके पास ऑप्शन है दूसरी पत्नी को वो ला सकता है और पैर की जूती के समान समझ रहा है, ये समझा जाता आ रहा है। लेकिन जो बेटे की मृत्यु है वो उससे बर्दाश्त नहीं है। और आगे कवि कहते हैं कि पिछले सुख की स्मृति आंखों में क्षण भर एक चमक है लाती। स्मृति यानी याद। और जब वो अपने किसान पिछले खुशहाल जीवन को याद करता है तो उसकी आंखों में एक क्षण के लिए प्रसन्नता की चमक आ जाती है, परंतु तुरंत शून्य में गढ़ वह चितवन, चितवन अर्थात नजर तीखी नोक सदृश बन जाती है। और जैसे ही वो वर्तमान में आता है, सच्चाई के धरातल पर आता है, तो उसकी जो नज़र है वो शून्य में अटक कर गड़ जाती है, यानी उसको याद आता है कि उसके पास अब कुछ नहीं है और वह विचार शून्य होकर टकटकी लगाकर देखता है और उसकी जो नज़र है वो तीखी नोक के समान चुभने वाली हो जाती है। यानी अब वो वर्तमान में आ चुका है, उसको पता है अब उसका वो खुशहाल जीवन वापस नहीं लौट सकता है। तो इस तरीके से ये सारे पद यहाँ समाप्त होते हैं। इसका विशेष देख लेते हैं कि पत्नी के प्रति किसान की मानसिकता जो है वो छोटी है, घटिया है। वह पुत्र को अधिक महत्व देता है। सांप लौटना, छाती फटना, पैर की जूती आदि मुहावरों का सजीव प्रयोग हुआ है। तीखी नोक सदृश्य में उपमा अलंकार है, खड़ी बोली है और ग्रामीण परिवेश का चित्रण यहाँ पर हुआ है। आशा करती हूँ आपको सभी पद आसानी से समझ आ गए होंगे। अब हम बिना किसी देरी के इसके प्रश्नोत्तरों की चर्चा कर लेते हैं, जिसमें पहला प्रश्न कुछ इस प्रकार है कि अंधकार की गुहा सरीखी उन आंखों से डरता है मन। पहला ऑप्शन है, आमतौर पर हमें डर किन बातों से लगता है? तो हमें दुख, पीड़ा और वेदना पहुंचाने वाली बातों से डर लगता है। दूसरा है, उन आंखों से किसकी ओर संकेत किया गया है? और किसान की सूनी अंधेरे की गुफा जैसी आंखों के संकेत किया गया है। ग है, कवि को उन आंखों से डर क्यों लगता है? तो कवि को उन आंखों में जो भरा हुआ दुख है, दारुण है, गरीबी है, अभाव है, सूनापन है, उन्हें देखकर भय लगता है। अगला है, डर, डरते हुए भी कवि ने उस किसान की आंखों की पीड़ा का वर्णन क्यों किया है? कवि का के मन का भय वास्तव में किसान से होने वाली सहानुभूति है। किसान का वर्णन भी कवि इसी उद्देश्य से करता है कि समाज किसान की पीड़ा को जाने और उसे समझकर किसान की दशा सुधारने के लिए कुछ कार्य करे। अगला है, यदि कवि इन आंखों से नहीं डरता क्या तब भी वह कविता लिखता? डर ही पीड़ा का अनुभव है। यदि वह ना होता तो उद्देश्य के अभाव में कवि कविता नहीं लिख पाता। प्रश्न दो की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न दो है, कविता में किसान की पीड़ा के लिए किन्हें जिम्मेदार बताया गया है? तो कविता में किसान की पीड़ा के लिए जमींदार, महाजन, कोतवाल को जिम्मेदार बताया गया है। जमींदार ने षड्यंत्रों से उसकी जमीन को बेदखल कर दिया, उसके कारिंदों ने किसान के जवान बेटे को पीट पीट कर हत्या कर दी। ये सारी चीज़ें आपके पद में भी है और ये तो एक जनरल सा क्वेश्चन है और जनरल सा टॉपिक है जिसपे अगर आपको कविता में ऐसा कुछ नहीं मिला है और आपके माइंड में भी कोई आंसर आता है तो आप इजीली लिख सकते हैं।
और महाजन ने मूलधन व ब्याज की वसूली के लिए उसके घर बैल गाय तक नीलाम करवा दिए। आर्थिक अभाव के कारण इलाज न करवा पाने की वजह से किसान की पत्नी मर गई। कोतवाल ने अपनी वासना की पूर्ति के लिए उसकी पुत्र वधू को शिकार बनाया। पीड़ा एवं लज्जा के कारण उसकी पुत्र वधू ने आत्महत्या कर ली। समाज उस पर होने वाले अत्याचारों को मूक दर्शक बन के देखता रहा। प्रश्न तीन है, पिछले सुख की स्मृति आंखों में क्षण भर एक चमक है। इसमें किसान के किन पिछले सुखों की ओर संकेत किया गया है? तो इसमें वही जब वो अपने पुराने खेत थे, बैलों की जोड़ी थी, गाय थी, जवान बेटा था, स्त्री, पुत्री, पुतोह, सबसे भरा पूरा घर बार था, तो वह सुखी था। खेत की हरियालियों, हरियाली को एक एक तिनका किसान के जीवन में हंसी खुशी था। जवान बेटा उसकी आंखों का तारा था, बैलों की जोड़ी थी और उजली गाय उसकी पत्नी के अलावा किसी को दूध नहीं देती थी। ये सब किसान के सुख भरे दिन थे। इन बातों से उनका मन जो है सुखी रहता है। आज इनमें से कुछ भी किसान के पास नहीं है, केवल यादें ही शेष रह गई हैं। प्रश्न चार है, संदर्भ सहित आशय स्पष्ट करना है। पहला है, उसकी उजरी उसके सिवा किसे कब पास दुहाने आने देती। यानी इस काव्यांश में जो है महाजनी अत्याचार से पीड़ित किसान की उजरी गाय की दुर्दशा का वर्णन किया गया है। कवि बताता है कि किसान का अपनी गाय के साथ विशेष लगाव था। गाय भी उससे अत्यधिक स्नेह रखती थी। वह उसके बिना किसी और को दूध दूहने नहीं देती थी। नीलामी के बाद उसने दूध देना बंद कर दिया था। दूसरा है, घर में विधवा रही पतोहू लक्ष्मी थी यद्यपि पति घातिन। इसमें भी अभी सिर्फ पुत्र वधु बची थी और उसका नाम लक्ष्मी था और उसको भी मतलब उसके साथ नकारात्मक रवैया होने की वजह से वो भी मर चुकी थी और उसको पति घातिन माना जाता रहा था, क्योंकि स्त्रियों के प्रति एक नकारात्मक सोच रही है। अगला देखिए, पिछले सुख की स्मृति आंखों में क्षण भर एक चमक लाती है, तुरंत शून्य में गढ़ वह चितवन तीखी नोक सदृश बन जाती। ये देखिए आपको यहाँ पे सारे आंसर अवेलेबल है और अभी मैंने आपको ये पद जो है लास्ट में क्लियर किया है। तो आशा करती हूँ आपको सभी प्रश्नों के उत्तर क्लियर होंगे और पदों की व्याख्या आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। उसके बाद भी अगर आपको किसी प्रकार का डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कीजिए। साथ ही साथ इसके आंसर जो है क्वेश्चन आंसर आपको डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए और आगे और भी नोटिफिकेशंस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।